For more latest videos and updates, please subscribe our channel and hit the bell icon.
हम लोगों ने सेटिंग अप BUSINESS एंटिटी के PART-1 के बारे में पहले भी डिस्कस किया था कि ये पार्ट बेसिकली आपका कहता है कि अगर हमें BUSINESS करना है तो BUSINESS करने के लिए हमारे पास कौन-कौन से तरीके अवेलेबल हैं। बड़ा अच्छा आइडिया आपके दिमाग में आया, सब हमने स्टार्टअप में पढ़ा कि कैसे उसे एग्जीक्यूट करते हैं, लेकिन BUSINESS के किस फॉर्मेट में हम एंटरप्रेन्योर हैं, हमें BUSINESS करना है, लेकिन ये BUSINESS करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। और ये जो BUSINESS करने के बहुत सारे तरीके हैं, इन तरीके को दो मेजर पार्ट में बांटा गया। कौन-कौन सा? In the form of what? Corporate entities and in the form of what? Non corporate entities. यानी एक कॉर्पोरेट एंटिटीज के फॉर्म में और एक नॉन कॉर्पोरेट, और ये दोनों के ही दोनों आपके क्या हैं, अलग-अलग चैप्टर हैं। अभी जो हम लोग बात करने जा रहे हैं, अगर हम बात करते हैं कॉर्पोरेट एंटिटीज की, तो कहा गया कि कॉर्पोरेट एंटिटीज के फॉर्म में BUSINESS करना है, आइडिया है हमारे पास, और स्टार्टअप नाम का चैप्टर ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ चुका है, जिसमें हमने देखा है कि कैसे जो है वो BUSINESS के आइडिया को हम कंसीव करते हैं, उस आइडिया को हम फर्दर डेवलप करते हैं, फिर उसमें जो है वो अगले स्टेप में जाते हैं, फिर उसके लिए फंड, सारा का सारा चीज हमने देखा है। लेकिन किस मोड में चले, क्योंकि हम उस BUSINESS को किस किस तरीके से कर सकते हैं। तो कहा एक तरीका है कि आप कॉर्पोरेट फॉर्म में, और एक कौन सा तरीका है, लेकिन कॉर्पोरेट और नॉन कॉर्पोरेट कहने से उतनी क्लैरिटी नहीं आती है जितनी कि अगर हम ये कहें कि हम अगर कॉर्पोरेट फॉर्म में चलते हैं तो कॉर्पोरेट फॉर्म में हमारे पास जो है वो कौन-कौन से जो है वो बेसिकली एंटिटीज हैं। तो कहा हम बन सकते हैं कौन सी COMPANY, हम अपना BUSINESS करेंगे प्राइवेट COMPANY के फॉर्म में, हम अपना BUSINESS करेंगे किस फॉर्म में, पब्लिक COMPANY के फॉर्म में, या हम बन जाएँगे वन पर्सन COMPANY, या हम बनेंगे निधि COMPANY, या हम बनेंगे सेक्शन 8 COMPANY, या हम प्रोड्यूसर COMPANY, या हम होंगे फॉरेन COMPANY। यानी ये वो सारे तरीके हैं जिस तरीके से हम इनकॉर्पोरेशन के फॉर्म में COMPANY को इनकॉर्पोरेट करके BUSINESS कर सकते हैं। लेकिन कौन सा किसके लिए सही है और हम इनमें से किस फॉर्म में जाएँगे और हर फॉर्म की क्या खासियत है, क्या मेरिट है और क्या डिमेरिट है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है और क्या प्रोसीजर है, कैसे जो है वो इन कंपनीज को फॉर्म किया जाएगा। तो ये सारा चीज हम लोग देखेंगे इन द फॉर्म ऑफ कौन सा में, कॉर्पोरेट एंटिटीज में, जो हम लोग इस चैप्टर में नहीं देखेंगे, वो किस चैप्टर में देखेंगे, इसके ठीक बाद वाले चैप्टर में। अभी हमने आपको जो बताया, ध्यान से देखिए, दो फॉर्म है, कौन कौन सा, कॉर्पोरेट एंटिटीज और नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज। तो कॉर्पोरेट एंटिटीज में ये सारे प्रजाति हैं, ऐसे ही कुछ प्रजाति किसमें होंगे, तो अब अगर हम नॉन कॉर्पोरेट की बात करें तो ये सारे के सारे फॉर्म कहलाते हैं नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज, और उसमें हो गया कौन सा? Sole proprietorship, partnership, Hindu undivided family, multi state cooperative society, trust, society और मेगा फर्म और मल्टी डिसिप्लिनरी फर्म जिसको कहते हैं, जिसके बारे में आज भी मैंने थोड़ा सा आपको कहा था मेगा फर्म के बारे में, जहां पे CA, CS, CMA अलग-अलग तरह के प्रोफेशनल मिलकर के अगर काम करना चाहें तो कैसे काम कर सकते हैं। तो हम अभी जो इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं वो इन सारे के सारे एंटिटीज, कौन सा, कॉर्पोरेट या नॉन कॉर्पोरेट? नॉन कॉर्पोरेट। तो अभी इस चैप्टर में जो हम कवर करने वाले वो है कि ये जितने भी सारे हमने नाम देखे, चाहे उसका नाम सोल प्रोप्राइटर हो, चाहे उसका नाम पार्टनरशिप फर्म हो, चाहे उसका नाम एच यू एफ हो, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हो, चाहे सोसाइटी हो, चाहे मल्टी स्टेट आपका कॉर्पोरेट सोसाइटी हो, चाहे वो ट्रस्ट हो, चाहे वो आपका जो है वो पार्टनरशिप फर्म हो, चाहे मेगा फर्म हो, इन लोगों को कैसे हम जो है वो रजिस्टर करते हैं और इनके क्या मेरिट्स और क्या है डिमेरिट्स, और अगर हम इनको जो है वो रजिस्टर करने के लिए जाते हैं तो किस प्रोसीजर को फॉलो करते हैं। ये हमारा जुरिडिक्शन है इस पूरे के पूरे चैप्टर को लेकर के, और ये अपने आप में बहुत ही आसान चीज है। क्यों आसान चीज है? क्योंकि जहां पे कोई लॉ बोले इस, इस चीज को करना है वो थोड़ा टफ होता है, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूं वो स्ट्रैटेजी बता रहा हूं। और अगर मैंने यहां पे जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप, इसके बताएं पांच मान लीजिए अच्छे पॉइंट्स, यानी कि फाइव मेरिट्स और फाइव डिमेरिट्स। जरूरी नहीं कि वो एज it is ditto होना चाहिए, लेकिन याद कीजिए फैक्ट्रीज एक्ट जब पढ़ते हैं और अगर मैंने बोला कि यहां पे जो है वो एक क्रेच होना चाहिए, तो अब लॉ में लिखा हुआ है कि कितने वुमेन, थर्टी या उससे ज्यादा अगर वुमेन वर्कर है तो एक क्या होना चाहिए, क्रेच। अब यहां पे याद रखना पड़ेगा कि थर्टी से थर्टी वन लिख दिया तो गलत हो गया, या आपने ट्वेंटी नाइन भी लिख दिया तो क्या हो गया, गलत। लेकिन यहां पे ऐसा कुछ गलत सही नहीं होगा, लैंग्वेज आप अपने यूज कर सकते हैं। तो ध्यान से जरा देखिए कि हम लोग इन सारे एंटिटीज के बारे में बात करेंगे और एक एक करके इन एंटिटीज के बारे में हम क्या करेंगे, बात करेंगे। तो इसमें अगर हमने ये सारे एंटिटी का क्या पढ़ना है, क्या इनके मेरिट्स हैं और क्या डिमेरिट्स, और कैसे इसको हम क्या करेंगे, फॉर्म करेंगे, कैसे हम इसको रजिस्टर्ड करेंगे, यही हमारा जुरिडिक्शन इसमें है, जिसमें से बहुत सारे बातों को आप लोगों ने कंपनी लॉ के दौरान पढ़ा होगा। अब उन्हीं चीजों को अगर आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, मैं उस चीज को बिल्कुल इग्नोर कर रहा हूं और मैं अपने अकॉर्डिंग इसलिए चल रहा हूं ताकि अगर मैं कहीं सेटिंग अप में बात करने लगूं तो आप ये ना कहे कि सर ये याद नहीं आ रहा है, क्योंकि मैं जब रिवीजन कराऊंगा, मैं जब इसका मैराथन कराऊंगा या मैं जब इन चीजों को करूंगा तो मैं तो ये मान के चलूंगा कि ऑलरेडी ये चीज आपको क्या है पता है, क्योंकि मैं तो ऐसे ही क्वेश्चन दूंगा कि क्या फायदा है इनमें से किस तरह के जो है या what are the way in which we can go for starting any business in form of non corporate entities, क्योंकि मैं तो ओपन एंडेड क्वेश्चन भी दूंगा, तो उन चीजों के लिए कैसे आप इसको जो है वो पिक करेंगे, क्योंकि यहां जो मैंने आपने देखा है, जो भी नोट्स आपको दिया है, ये सारे में थोड़े ज्यादा मेहनत किए गए हैं, और मेहनत मैंने इसलिए ज्यादा किया है कि आपका मेहनत कम हो। आप इसमें देखिएगा तो बहुत बड़ा बल्कि चीज कहीं पे भी नहीं है, सब कुछ हटाया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ वो बातें दी हुई हैं जिनको आप पॉइंट के मैनर में क्या रखेंगे, याद रखेंगे। इससे क्या होता है, रिवाइज करना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। और तब देखिएगा कि अभी जैसे मैं पढ़ा रहा हूं और पढ़ाते वक्त आपको बताऊंगा कि आगे के जितने चीज मैंने जो है वो डिटेल में दिए हुए, ये उन बच्चों के लिए नहीं है जिन बच्चों को लिखना आता है, उनके लिए सिर्फ एक पेज है। यानी अगर मैं सही से बोलूं तो सिर्फ 8 से 9 स्लाइड हैं इस पूरे चैप्टर का। ये जो आपको 20 के आसपास पेजेज हैं, कितने पेज हैं, 19। तो ये जो 19 पेजेस आपके हैं, इस 19 पेजेस में से इफेक्टिवली जो है वो जो बच्चे खुद से चीजों को लिख सकते हैं, क्योंकि लगातार हम लोग लिखने वाली बात कर रहे हैं, आपको हमेशा इनकरेज कर रहा हूं कि आप क्या करें, ज्यादा से ज्यादा लिखें। तो जिसको लिखना आ गया है उसके लिए ये पूरा का पूरा चैप्टर 3 पेज है, जो मैं लास्ट में करूंगा कि सब काट दिया, सिर्फ कितना पेज बचा, 3 पेज। ऐसे ही जरा सोचिए, एक सब्जेक्ट को किसी भी शर्त पे मुझे 50 से ज्यादा पेज में नहीं लेकर के जाना है और उन्हीं पे जो है वो पूरा हम दम लगा देंगे। लेकिन क्या बोला मैंने, उससे पहले की पूरी तैयारी होगी तब कट करके वो ये 19 पेज 3 पेज में बचेगा। लेकिन किनके लिए, जिनको लिखने के लिए बोला और लगातार वो क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं। और कैसे वो देखिएगा। अभी आप एक चीज बताइए, जब मैं आपको स्टार्टअप ही पढ़ा रहा था तो आपने देखा कि आप पेज पलट रहे थे, मैं कभी-कभी एक्सप्लेनेशन वाले पेज पे जा रहा था, लेकिन मैं तो एक ही पेज पे टिका हुआ था और उसी पेज में इक्विटी था, डेट फाइनेंसिंग था, सब कुछ नहीं था। अगर आपको अब लिखना आ गया तो मुझे बताइए कि आप जो है वो इक्विटी फाइनेंसिंग में सीड फंडिंग को जाकर के अलग से रटेंगे, एंजल को अलग से रटेंगे, ब्रिज को अलग से रटोफाई करेंगे, हाँ या ना, ब्रिज फंड को अलग से करेंगे? नहीं, बस आपको वो डायग्राम याद रहना चाहिए कि फंडिंग के 4 तरीके थे, इक्विटी था, डेट था, आईपीओ था और नॉन कन्वेंशनल था, यही था। अब ये 4 में से जो है वो इक्विटी में क्या बोला था, सीड बोला था। अब इसको अलग-अलग पढ़ने की जरूरत नहीं, तो आपके लिए उतने सारे पेज सिर्फ आधे पेज में बदल गए, नहीं बदल गए? मेरे अकॉर्डिंग एक स्लाइड और आपके अकॉर्डिंग वो क्या हो गया। अब यही चीज आपको घर में भी करना है। कुछ जगह पे मैंने इंटेंशनली डिटेल दिया है, लेकिन यहां जो मैंने स्लाइड पे अपना एक रखा है वो आपको नहीं दिया, नहीं दे सकता था, इतने प्रिंट हो रहे हैं तो वो कितना पैसा मांगता, लेकिन वो भी कर देता। तो आप जो हैं विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट पहले से ही इतने होनहार हैं।
और होनहार हो जाते हैं जब कुछ करने के लिए ही नहीं रहता। तो कम से कम आप थोड़ा सा तो एफर्ट लगाएँगे और खुद से कम से कम देखेंगे कि हाँ चार तो तरीके तो दिए हुए हैं, चलो इसका एक पेज का, आधे पेज का एक समरी बनाते हैं कि अगर मुझसे पूछा जाए फंडिंग के कौन-कौन से तरीके हैं, तो मेरा फंडिंग का तरीका तो मेरे आधे पेज में निपट गया। हाँ सर, फंडिंग के ये तरीके हैं, एक्सप्लेन ही तो करना रहेगा। सीड फंडिंग को एक लाइन में, अच्छा सोचिए ये थ्री मार्क्स में फाइव मार्क्स में ऐसा ही तो पूछेगा। तो जब ये ऐसे ही करके पूछेगा तो हमने अगर सारे पॉइंट लिख दिए तो थ्री मार्क्स तो ऐसे ही हो गए, और अगर फाइव मार्क्स का पूछा है एक एक लाइन लिख दिया, सीड फंडिंग के बारे में बस एक लाइन लिख दिया, at the very initial stage this funding is required. फिर एंजल के बारे में, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा लिखना रहेगा ना, क्योंकि थ्री मार्क्स तो उसी से पूरे हो जाएँगे जब आपने पूरा का पूरा वो क्या बना दिया, स्ट्रक्चर बना दिया। तो ठीक ऐसे ही जब यहाँ पे जाएँगे तो मैं आपको याद भी दिला दूँगा कि देखिए यही बात मैं कर रहा था कि आपके पास डिटेल है, और ये देखिए मैं इसी एक आधे पेज से जो है वो मूव करूँगा और मेरे छह पेज क्या हो जाएँगे, कवर हो जाएँगे। तो चलिए पहले हमला किस पे करते हैं, जल्दी बताइए। सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में मैंने जो है आपको सेटिंग अप में कहीं कुछ पढ़ाया है या नहीं, याद कीजिए पहला चैप्टर। और ऐसे ही पूरे के पूरे सेटिंग अप के दौरान चीज रिपीट होती रहेगी, क्योंकि पूरा का पूरा चीज सेटिंग अप ऑफ BUSINESS ही है। तो कहीं पे भी जब हम बात करेंगे तो BUSINESS सेटअप करने का, तो एक चैप्टर में दूसरे चैप्टर के बहुत सारे बात क्या होंगे, घूम फिर करके आएँगे, कहीं ज्यादा डिटेल में करेंगे, कहीं पे उस पर थोड़ा सा बातचीत करेंगे। तो देखिए सोल प्रोप्राइटरशिप बेसिकली उस तरह का BUSINESS है जब मुझे लगता है कि मैं बहुत होनहार हूँ। मान लीजिए प्रिया को लगता है कि प्रिया बहुत क्या है, होनहार है, अपने बोले हैं कि प्रिया को लगता है कि प्रिया बहुत क्या है, होनहार है। तब उन्होंने होनहार बोल दिया तो मैं भी आगे कैरी कर लेता हूँ कि क्या है, बहुत होनहार है। और पैसे इनके पास जो है वो ठूस ठूस करके हैं, सोफे में छिपाए हुए हैं घर में, कुछ पैसे टंकी में जो है वो लपेट करके प्लास्टिक में दो तीन में तब डाल दिया है पानी वाले टंकी में। अगर इन जगहों पे इन्होंने क्या किया है, पैसे रखे तो पैसे ढेर सारे इनके पास, तो पैसे भी ढेर सारे इनके पास, और ये आपको होनहार भी समझते हैं, और साथ ही साथ ये क्या चाहते हैं कि खबरदार कोई मुझे इंटरफेयर ना करे, और जो भी डिसीजन लूँ, अच्छा लूँ या बुरा लूँ, सब क्या लूँ, मैं ही लूँ, और मुझे किसी का इंटरफेरेंस बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ऐसे सोच के साथ अगर ये है तो ये जो है वो किस तरह से अपने जो है वो BUSINESS को स्टार्ट करेंगे, ये बनते हैं सोल प्रोपराइटर। और ये कहते हैं सारा पैसा अगर मैं खुद लगाऊँगी तो रिस्क किसका, सारा मेरा, तो जो आएगा वो भी किसका, वो भी सारा का सारा मेरा होगा। थर्ड पार्टी से जो कर्ज लिया है, थर्ड पार्टी को जो प्रॉमिस किया है, इन्होंने सोचा चेयर बनाएँगे, अगर किसी से जो है वो प्रॉमिस किया है, एक भाई तो आ नहीं रहे कि चेयर बना के हम बेचेंगे, तो अगर जो है वो बोला कि जो है वो चेयर बनाएँगे, तो चेयर बनाने के लिए जिनसे इन्होंने प्लास्टिक का रॉ मटेरियल लाया है उनको भी जो है वो पैसे देने की ज़िम्मेदारी इनके ऊपर है। अगर इन्हें ही बेचना है और ज़्यादा चेयर नहीं बिक रहा है तो नुकसान इनका है। जिनको इन्होंने प्रॉमिस किया था कि इतने दिन के भीतर इतना सप्लाई करूँगी, नहीं किया तो बाजा किनका बजेगा? प्रिया का ही बजेगा। इसका मतलब यह है कि सारे लायबिलिटी किनके ऊपर आ रहे हैं? इसी तरह के BUSINESS को हम क्या बोलते हैं? सोल प्रोप्राइटरशिप बोलते हैं। अब मुझे बताइए, इसमें आगे नहीं बढ़ते हैं, यहीं पे रहते हैं और आप भी मत देखिए नीचे की तरफ़। इसमें कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान बताइए। पहले फ़ायदे बताइए क्या है। अगर मैं बोलूँ तो कम से कम पाँच प्रॉफिट आप आगे पीछे ज़रूर होंगे, लेकिन चार पाँच चीज़ तो आप खुद बता देंगे इस डिस्कशन के ही बेसिस पे। ओनरशिप पे सिर्फ़ आपका कंट्रोल, डिसीज़न फटाफट ले सकते हैं, प्रॉफिट आपका अनलिमिटेड, लेकिन फिर यही अभी जब एडवांटेज बता रहे हैं तो प्रॉफिट अनलिमिटेड, यही जब डिसएडवांटेज की तरफ़ जाएँगे तो रिस्क भी क्या हो गया। तो कहीं ना कहीं जब हम किसी चीज़ के एक पार्ट को देखते हैं तो वहीं उसका दूसरा पार्ट भी निकल के आता है किस फॉर्म में? डिसएडवांटेज के फॉर्म में। तो चलिए यहाँ पे जो मैंने रखा है, मैंने इन सबको बहुत आपको डिटेल में लिख करके दिया है, लेकिन यही मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, लेकिन ये लिखा है मैंने, लिखा है, लेकिन ये एक जगह पे नहीं लिखा है, ये सारे एक्सप्लेन कर करके मैंने आपको दिए हैं। अब आपका काम क्या है, उन सबको कम से कम पढ़िए और उसके बाद कम से कम घर जा करके एक पेज तो ये लिखिए कि भाई इनके मेन मेन पॉइंट क्या है। तो अब जरा देखिए कि अगर हमें ये आता है और लिखना आता है तो हमारे लिए देखिए अभी हम कैसे पाँच पेज या तीन पेज को खत्म करने वाले, कम से कम एक दो पेज तो अभी एलिमिनेट हो जाएगा। कैसे? इजी फॉर्मेशन, यानी कि प्रोप्राइटरशिप बनाना क्यों आसान है? रीजन ये है कि इसके लिए कहीं कोई लॉ नहीं है, एक अकेला आदमी है और इसके लिए कोई ज़्यादा कंप्लायंसेस नहीं है। स्विफ्ट डिसीज़न, स्विफ्ट डिसीज़न का मतलब है जल्दी डिसीज़न लेना। तो डिसीज़न क्यों स्विफ्ट कर सकते हैं? किसी से पूछना है, कोई रिजोल्यूशन पास करना है, डूबेंगे तो खुद का डूबेगा, आएगा तो खुद का आएगा, तो इसमें डिसीज़न आसान है या नहीं है? अब आप इसको स्विफ्ट डिसीज़न की जगह इजी डिसीज़न भी बोल दीजिएगा तो भी गलत नहीं होगा, लेकिन बात आनी चाहिए, इजी फॉर्मेशन वर्ड आना चाहिए, इजी जो है वो क्या आना चाहिए, डिसीज़न मेकिंग आना चाहिए या swift decision. Sole beneficiary of profit, कितना बड़ा बात मैंने बोला, सोल का मतलब अकेला होता है, सारा का सारा जो है वो क्या होगा, प्रॉफिट अकेला आपको मिलेगा। Benefit of small scale operation, कह रहे कि स्मॉल स्केल ऑपरेशन का मतलब क्या हुआ कि आपका जो है वो पैसा कम लगा हुआ रहेगा, तो इसका मतलब है कि BISINESS जो है आपका ज्यादा बड़ा नहीं हो रहा है। अगर ज्यादा बड़ा नहीं हो रहा तो आपके लिए कंट्रोल करना क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। इनएक्सपेंसिव मैनेजमेंट, क्यों भाई इनएक्सपेंसिव मैनेजमेंट? मैनेजमेंट में खुद हैं, लिमिटेड लोग हैं, तो क्या ज्यादा सैलरी का पैसा देना पड़ेगा, तो इसीलिए क्या हो गया ये इनएक्सपेंसिव मैनेजमेंट। लेकिन देखिए बड़े-बड़े COMPANY में मैनेजर, चीफ मैनेजर, तो प्रोडक्शन मैनेजर, तो दिस डायरेक्टर, तो दैट डायरेक्टर, तो सीईओ, तो सीएफओ, तो कू, आजकल तो कूकू भी चलता है, चीफ ऑपरेशनल ऑफिसर, सी डबल ओ। तो ये भी जो कह रहे हैं कि इतने सारे लोगों को क्या करना पड़ेगा, हायर करना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं क्या देना पड़ेगा, पैसे देने पड़ेंगे, सैलरी देने पड़ेंगे। कॉन्फिडेंशियलिटी, अकेला BISINESS कर रहे हैं, आपके BISINESS का रहस्य कौन चुरा लेगा? लेकिन अगर आप बहुत सारे लोगों के साथ कर रहे हैं तो आपके जो आइडियाज हैं, आपके जो प्लानिंग है, मुझे बताइए वो कोई और जो है वो लीक कर सकता है या नहीं? अगर बहुत सारे लोग हैं तो कर सकता है। यहां पे अकेले आप डिसीजन लेते हैं, अकेले सोचते हैं और अकेले क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। और याद रखिएगा, जहां पे जो बात एडवांटेज होता है उसी में कहीं ना कहीं छुपा रहता है उसका डिसएडवांटेज भी। तो अगर आपने एडवांटेज को जो है वो दिमाग में रख लिया तो समझिए डिसएडवांटेज भी आपका इसी जगह से निकल करके आएगा। जैसे मैं बोल रहा हूं, अच्छी बात है कि मैनेजमेंट छोटा है, एक बंदे के पास कंट्रोल है, तो इससे चीजों में क्या है, कॉन्फिडेंशियलिटी है। लेकिन यही आएंगे डिसएडवांटेज में, या अभी बात कर रहे थे इसलिए बस एक छोटा सा बात किया। देखिए यही चीज कैसे डिसएडवांटेज हो गया कि जब एक ही आदमी है तो बताइए डिसीजन अच्छा लेने में आपका लिमिटेशन हो गया या नहीं? डिसीजन जरूर ले लेंगे, लेकिन अच्छा डिसीजन लेने के लिए आपके साथ कुछ अच्छे लोग भी तो जुड़े होने चाहिए। अदरवाइज आपका अकेला माइंड कितना ज्यादा सोचेगा और आपके माइंड का वो लिमिटेशन भी हो गया। एक तरफ कहते हैं कि छोटा BISINESS अच्छा कह दिया, दूसरे तरफ आपको ज्यादा पैसे ही नहीं मिलेंगे, आपका BISINESS ग्रो नहीं कर पाएगा। जो भी रहे तो आएंगे तो देख लेंगे उसके किस चीज को, डिसएडवांटेज को भी। लेसर पेपर वर्क इसीलिए क्योंकि इसमें ज्यादा कंप्लायंसेज ही नहीं होते हैं किसी अथॉरिटी के पास जो है वो करने के लिए। सिंपल टैक्स कैलकुलेशन, इसमें टैक्स का सिंपल वही कैलकुलेशन होता है जो एक इंडिविजुअल का होता है। जिस स्लैब में आते हैं उस स्लैब में आकर के आप क्या कर दीजिए, उस स्लैब में आकर के आप अपना टैक्स पे कर दीजिए। बहुत लंबा चौड़ा कहीं भी कोई भी और कंप्लायंसेस नहीं होता है। लोअर BISINESS फी, BISINESS फी लो होने का मतलब ये हुआ कि आरओसी के पास फाइलिंग वगैरह जैसा चीज कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, बहुत सारे ना लाइसेंस लेने पड़ते हैं, तो ऐसे केस में हमेशा फी क्या लगेगा, कम लगेगा। क्लियर है ये? तो अगर मान लीजिए कि आपसे पूछा जाए कि क्या-क्या इसका क्या हो गया।
एडवांटेज। ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स के हो सकते हैं या फाइव के हो सकते हैं। तो हमेशा इस पे इतने डिटेल में जाने की बजाय, जैसे सबके बारे में मैंने लिखा, देखिए यही इजी इंफॉर्मेशन, इजी फॉर्मेशन पे नहीं लिखा है, स्विफ्ट डिसीजन पे नहीं लिखा है। आप कहते सर हमें कुछ नहीं लिखना पढ़ना आता है, तो जय माता दी, लेट्स रॉक, रट्टा मारिए। देखिए सब मैंने लिख के दिया है और बहुत अच्छे से पॉइंट वाइज मैनर में दिया है। बाकी जगह पे पढ़िएगा तो उसमें जो है वो दिक्कत होगी, पैराग्राफ में लिखा है तो इसको रट्टा मारिए। लेकिन मैं आपसे जो कह रहा हूं बस वो है कि इस पे जाने की ही जरूरत ना पड़े। और आपका काम कहां से चलना चाहिए, ताकि हमारे पास और बहुत कंसेप्चुअल चीज है जहां पे हमें क्या देना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा। तो क्यों ना इसको हम सिर्फ इस जगह से क्या करेंगे, कवर करेंगे। और यही आपको घर पे करना है। आप रिवीजन के, के समय इस सारे को एक लॉ एक बार पढ़ जाइए और एक बार पढ़ने के बाद बस आप उसके बाद बैठिए और आप देखिए कि इजी फॉर्मेशन एक लाइन में लिखना। पहले तो इजी फॉर्मेशन, स्विफ्ट डिसीजन, ये पूरा का पूरा पॉइंट होना चाहिए और एक भी पॉइंट आपका छूटना नहीं चाहिए। एकदम ध्यान रखिएगा, इनमें से एक भी पॉइंट आपका छूटना नहीं चाहिए। इससे क्या होगा कि जितने ज्यादा पॉइंट आप ऐसे करके वर्टिकल लिखते जाएंगे, मार्क्स बढ़ता चला जाएगा। अगर किसी बच्चे ने इजी फॉर्मेशन और स्विफ्ट डिसीजन, देखिए तो दो पेज नहीं हो गया ये, इतने में मेरा ये पूरा का पूरा पॉइंट हो गया या नहीं, उससे कम ही तो लिखना पड़ा। और याद रखिए जिस बच्चे ने ये पूरा का पूरा दो पॉइंट और इतना बड़ा बड़ा लिखा, अगर थ्री मार्क्स का है तो उस बच्चे को मैक्सिमम वन मार्क्स आएगा, क्योंकि उस बच्चे ने जितना लिखा है ये दो ही पॉइंट कंसीडर होगा, तो दो ही पॉइंट के लायक तो मिलेगा। और इतने ही समय में आप इतने पॉइंट को लिख देंगे और शायद समय भी बचा रहेगा, क्योंकि देखिए इसके पॉइंट कितने कम में और ये पूरा भर भर करके नहीं है लाइन, और समय भी बचेगा और आप पूरे के पूरे मार्क्स के लिए एंटाइटल होंगे। तो इसीलिए सबसे पहला काम पॉइंट बढ़ाना है और उसके बाद क्या करना है, और तब उस पॉइंट में लिखना है। और लिखते वक्त भी एक पॉइंट में ढेर सारा चीज नहीं, क्योंकि एग्जाम में टाइम लिमिटेड होते हैं। तो सबसे पहला अप्रोच, सारे के सारे क्या लिखने हैं, ये वाले जो है वो सारे के सारे क्या आ गए, पॉइंट्स आ गए। और फिर, फिर इसके बाद आपको अगर समय है और ये ज्यादा मार्क्स का है तो जिस जिस में छोटा छोटा पॉइंट है वो क्या करिए, एक एक पॉइंट लिखते जाए। अब ये नहीं कि इसमें इतना नहीं लिखना है, लेकिन जब मैं इतना नहीं दूंगा तो आप थोड़ा नहीं लिख पाएंगे। अब उसमें कितना लिखना रहेगा कि there is no specific law for what, for, for proprietorship. तो इसीलिए क्या हो गया, इजी फॉर्मेशन हो गया। Swift decision, there is one person only, so nobody will interfere और nobody will resist in the decision. बस ऐसे करके पॉइंट्स लिखने। क्लियर है ये सारे पॉइंट्स? इस चीज, इस BUSINESS को क्या बोलते हैं हम, सो, और ये इसके क्या है, एडवांटेज। और इसी एडवांटेज से ही देखिए आपके कैसे निकलेंगे क्या, अगर हम डिसएडवांटेज की तरफ जाएंगे तो इसी डिसएडवांटेज को ही किस नाम से और बोलते हैं, लिमिटेशंस भी बोलते हैं। लिमिटेशन ऑफ मैनेजमेंट स्किल। अभी तक हमने क्या बोला था? मैनेजमेंट में बोला था कम लोग हैं तो अच्छा था, सैलरी कम जाता था, डिसीजन में अच्छा था, लेकिन अब देखिए क्या बोले, लिमिटेशन ऑफ मैनेजमेंट स्किल। क्यों? एक बंदा है तो एक ही बंदा ना हर चीज संभाल रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके पास लिमिटेशन है या नहीं मैनेजमेंट स्किल का, क्योंकि आप अकेले जो है वो किस किस चीज में एक्सपर्ट होंगे। लिमिटेशन ऑफ व्हाट? क्यों लिमिटेशन ऑफ रिसोर्सेज? क्योंकि आप एक पर्सन है, आप ही के पास जो आपके पास क्या है, दिमाग है, उसी दिमाग का इस्तेमाल करेंगे, जो पैसा है उसी पैसे का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। अनलिमिटेड लायबिलिटी, ऑब्वियस सी बात है, आप अकेला सारा जो है वो प्रॉफिट लीजिएगा तो लायबिलिटी भी क्या होगी, अकेले। और इतना ही नहीं, आपके पर्सनल एसेट्स को क्या किया जाएगा, अटैच कर दिया जाएगा। और पर्सनल अटैच प्रॉपर्टी को अटैच करने का मतलब हुआ कि अगर आपने किसी भी क्रेडिटर से पैसा वगैरह लिया हुआ है और आपके कोई क्रेडिटर है, उनको आपने समय पे पेमेंट नहीं अगर किया हुआ है, तो इन that case जो BISINESS से पैसा आया आया, और अगर नहीं आया तो आपका जो पर्सनल जो है, जो मकान है, उन चीजों को क्या किया जाएगा, उन चीजों को सेल ऑफ किया जाएगा, अटैच किया जाएगा as arrear of land revenue, जिसका मतलब है कि उन्हें नीलाम किया जाएगा, बेचा जाएगा और उससे पैसे क्या किए जाएंगे, रिकवर। लैक ऑफ कंटिन्यूटी, रुकिए जरा, कोई पढ़िए मत जरा, बताइए तो क्या मतलब हुआ लैक ऑफ कंटिन्यूटी? बिल्कुल सही कह रहे हैं, इंसान मर गया तो उसके साथ सोल प्रोप्राइटरशिप भी मर गया, क्योंकि नाम सही था पंकज कुमार एंड दिस, पंकज कुमार मरा तो उसके साथ पंकज कुमार एंड एसोसिएट भी मरा। कहने का मतलब बस ये हुआ कि ये चीज जो है वो किसी के डेथ के बाद कंटिन्यू नहीं हो पाएगा, तो इसीलिए लिखा lack of selling the business is a challenge. Business, हाँ वो तो अलग चीज है, वो तो कॉर्पोरेट एंटिटीज है। अभी हम किसमें हैं, बिल्कुल जो आप कह रहे हैं वो वन पर्सन COMPANY का है, और वो हम किसमें पढ़ेंगे, कॉर्पोरेट एंटिटीज। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज। बताऊंगा वहां पे वन पर्सन COMPANY, आपने COMPANY लॉ में पढ़ा होगा, थोड़ा मैं भी यहां आपको बताऊंगा ओपीसी के क्या क्या खासियत है, कौन कौन सा फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। तो अब देखिए यहां पे कह रहे हैं कि BISINESS को बेचना मुश्किल है। क्या मतलब है BISINESS को बेचना मुश्किल है? क्या चैलेंज है BISINESS को बेचने में? कह रहे भैया BISINESS को बेचने में सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हमारे इस चीज पे दूसरे लोगों की रिलायबिलिटी ही कम होती है, और इसीलिए आज के डेट में अगर किसी COMPANY को बेचना रहे, जो बनी हुई COMPANY है, तो उसका वैल्यू बढ़ जाता है। जोमैटो को अगर इसके ओनर बेचना चाहेंगे तो हर कोई क्या क्या चाहेगा, उस गुडविल के साथ लेना। लेकिन कहते हैं इसको इसीलिए नहीं क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप का गुडविल किससे है ये बताइए।
सोल प्रोप्राइटर, जैसे मैं बता रहा हूं कुछ चीजों में कैसे लिमिटेशन आ जाता है, जैसे जहां पे जो है पर्सनल स्किल की बात आती है, वो पर्सनल स्किल बड़ा खतरनाक चीज होता है और उसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता है, क्योंकि मशीन से नहीं हो रहा है। जैसे अगर कोई COMPANY कोई प्रोडक्ट बना रही है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कौन COMPANY में है कौन नहीं है, जो भी COMPANY में होगा मशीन है ये है वही प्रोडक्शन होगा, होगा या नहीं होगा। लेकिन अगर मान लीजिए हम पर्सनल स्किल की बात करें, एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो ये पर्सनल स्किल है या कोई भी आएगा तो एग्जैक्टली मेरे जैसा ही पढ़ाएगा, मेरे से बहुत अच्छा पढ़ा सकता है, मेरे से खराब भी पढ़ा सकता है। तो यहां पे अगर मैं बात करूं टीचर को लेकर के, तो कहा गया कि टीचर के केस में अगर मैं नहीं तो इसका मतलब है कि अगर मैं अकेला ही इस चीज को पढ़ा रहा था, मैं नहीं तो इसका मतलब कोई और पढ़ा रहा है। अब वो BUSINESS सेम कहां रह गया, क्योंकि इस BUSINESS की तो पहचान ही इसी चीज से थी, क्योंकि इस चीज को मैं कर रहा हूं और वो सब्जेक्ट क्या कर रहा हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, और इसी को लेकर के जो है मेरी पब्लिसिटी हुई थी कि ये पढ़ा रहे हैं, कॉपी चेक कर रहे हैं, दिस कर रहे हैं, दैट कर रहे हैं, तो यही तो मेरा यूएसपी था। अब मैं ही नहीं तो वो यूएसपी गायब हुआ या नहीं हुआ? तो इसीलिए अगर इंडिविजुअल कोई चीज को कर रहा है तो देखिए लिमिटेशन यही चीज है कि उसके साथ ही जितने भी चीज किए हुए थे वो उसके साथ ही क्या हो गया, चला गया। लेकिन यही अगर एक जो है वो कॉर्पोरेट एंटिटी के फॉर्म में होता तो परपिचुअल सक्सेशन वाली बात चलते रहती, लोग खरीदना चाहते थे। तो जो पर्सन बना रहा है ये तो उसका इंडिविजुअल क्वालिटी था जिसके बेसिस पे उसने इस मुकाम को खड़ा किया था। अब कहां उसको कोई आगे कर पाएगा, इसीलिए बोला गया कि selling the BUSINESS is a challenge. Risk in decision making, क्या रिस्क है भैया, मस्त सोचेंगे अकेले, यही जो रिस्क है, बिल्कुल सही, मस्त सोचेंगे अकेले, यही तो आप अकेले सोचते हैं और आपके लिए दुनिया पागल तो दुनिया के लिए आप भी पागल। आप जो है कोई अगर कुछ बोल देता है, जैसे मैं ही कभी आपको ज्ञान की बात देने लगा, उसी समय आप सोच रहे होते हैं हाँ बड़ा ज्ञान का बात, खुद बन गए हैं तो बड़ा ये चीज है, अपने भी स्टूडेंट होंगे तो ऐसे ही होंगे, हो सकता है दिमाग में ये सब आना शुरू होता है। कभी जब मैं आपको बोलूं कि थोड़ा दम लगा दीजिए, थोड़ा पढ़ लीजिए, घूमने फिरने से ज्यादा क्या फायदा होगा। अगर कोई भी इस तरह का ऐसा कोई भी चीज है, तो अगर मान लीजिए कि मैंने आपको कोई भी आस्पेक्ट बोला, तो कोई भी आस्पेक्ट अगर बोला नहीं आपको पसंद आ रहा होगा तो जी तो चाह रहा होगा मुंह नोच ले। और घर में तो अक्सर ऐसा होता है, मेरी इतनी पिद्दी भर की बिटिया, उसको जब उसकी मम्मा ज्यादा बोलने लगती है तो कान क्या कर लेती है, बंद कर लेती है। और वो ये नहीं समझती कि गलती से उसका बाप साइकोलॉजिस्ट है वो, और मैं अगर उधर हूं तो बंद की है, लेकिन वो ऐसे बंद करती कि उसे सब सुनाई दे रहा है, और सामने वाले को बस क्या दिखला रही है मम्मा को कि मैंने कान क्या कर लिया है, ताकि उनको और गुस्सा आएगा और एक दो लगा देगी। अब जो है वो ऐसे करके कर लेती है और दिखता रहता है। और ये कैसे पता चलता है कान कितना जोर से दाबी उसको छोड़िए, उसके चेहरे से, क्योंकि अगर मैं दूर से देख रहा हूं और ऐसे करके की हुई और साथ जब सुनाई ही नहीं देगा तो दांत क्यों पीसेगी? इसका मतलब है कि उसे क्या हो रहा है, सुनाई दे रहा है। मैं जब बोलता हूं तो कभी कान बंद नहीं करती है, क्योंकि उसे पता है अगर कान बंद किया तो कान हमेशा बंद करने लायक ही रह जाएगा। इतने जोर से पढ़ेंगे कि वो सन सन गूंजता रहेगा जैसे हमारे गूंजते थे। तो उस केस में कान बंद नहीं करेगी, ऐसे नीचे रहेगी, लेकिन उसके दांत से पता चलता रहेगा कि दांत क्या कर रही है, पीस रही है। एक तो ऐसे ही इतनी दुबली पतली, ज्यादा दांत पीसेगी तो पता चला और खून जल जाएगा। पता नहीं बचपन में ऐसा मम्मा कहती थी, मैं भी बहुत दुबला पतला था और गुस्सा मुझे भी बहुत आता था। तो कहीं कुछ बोले, ऑब्वियस सी बात है, कुछ कर नहीं पाऊंगा तो क्या करूंगा, दांत ही तो पीसूंगा। छोटा भाई मुक्के दे करके चला गया और मैं सिर्फ चिल्ला रहा हूं, छोड़ूंगा नहीं, छोड़ूंगा नहीं, और मम्मा यहां से चिल्ला रही है, क्यों ऐसे कर रहे हो, उसका सारा खून जल जाएगा। मतलब नजदीक आ जाओ, ये दो मुक्के मारेगा, इससे क्या कर लो, मुक्के खा लो। बोलता था पकड़ के दिखाओ, मार के दिखाओ मुक्के। ज्यादा का गैप नहीं था, डेढ़ दो साल का छोटा था। तो इसीलिए जो क्या होता था, मुक्के जो है वो चल जाते थे, मुक्के चल जाते थे तो मुझसे डबल था। अभी मैंने बोला 92 के जी वेट और दो इंच मुझसे लंबा, तो ऐसे ही लगातार वो प्रोपोर्शन चल रहा था। कभी भी चार रोटी तो गप से कब खा गया पता भी नहीं चला। और मैं अगर खाना खा रहा हूं तो पूरे मोहल्ले में शोर मच गया है। क्यों शोर मच गया है? क्योंकि उससे पहले मुझे हमेशा खाने से पहले स्वीट डिश मिलता था पापा का, क्योंकि मैं बोलता था परवल खाने की चीज है, भिंडी खाने की चीज है, और कैरम बोर्ड बनाता था, थाली में इधर रख दिया इधर रख दिया, बीच से क्वीन कवर करता था। पापा आते थे ऐसा कवर करते थे कि पता नहीं क्या था कैसे था, सब पेट के भीतर क्या हो गया। तो यहां पे रिस्क इन डिसीजन मेकिंग का मतलब है कि अगर आप होनहार हैं तो इस होनहार होने के कारण जो है वो क्या रिस्क है, जो भी सोच रहे हैं आप क्या कर रहे हैं, अकेले ही सोच रहे हैं। अभी जैसे आपका जो है वो अप्रोच रहा कि आपने सोचा कि दुनिया क्या है, कुछ नहीं है, जो हूं मैं ही हूं, पढ़ना क्या, पढ़ना होता रहेगा, ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, जो है यहां जी भर जियो, कल ये समा। और यही तो बात है कि आप दूसरे को इंटरफेयर करने कहां दे रहे हैं अपने सोच में। अगर एक दिन ढंग से इंटरफेयर करने दीजिएगा तो वो सोच बदल जाएगा, लेकिन आप तो बस प्रोप्राइटरशिप को पसंद करते हैं, तो यही क्या है, risk in what, decision making. लेकिन इसका एहसास आता है 25 फरवरी को और 25 अगस्त को। दिसंबर में अटेम्प्ट दिया है तो 25 फरवरी को 2 बजे रिजल्ट निकलेगा, और अगर जून में दिया है तो 25 अगस्त को 2 बजे क्या होगा, रिजल्ट आएगा। उस समय लगता है कि मेरा डिसीजन जो है वो सही नहीं था, सर वाला ज्यादा सही था। तो यहां जब तक आप प्रोप्राइटरशिप में तब तक आपका ही सब कुछ, नो इकोनॉमीज ऑफ स्केल, इसका मतलब है बड़ा करना BISINESS को। अकेले हैं, ज्यादा सोर्सेज नहीं मिलेंगे आपको पैसे के, क्यों? क्योंकि लोगों का आप पे भरोसा कम होगा, बैंक वगैरह आप पे रिलाई कम करेगी, क्यों? इंसान ही तो है, मर मुड़ गया तो उसके पैसे क्या हो गए? डूब गए। इसीलिए आपको ज्यादा फंड वगैरह नहीं मिलेगा। जब फंड वगैरह ज्यादा नहीं मिलेगा तो क्या आप अपने BUSINESS को ज्यादा बड़ा कर पाइएगा? नहीं कर पाइएगा। तो ये आपके BUSINESS के लिए क्या हो गया? लिमिटेशन है। अब इसी चीज को मैंने यहां पे क्या किया है, पूरे डिटेल में दिया है। तो मुझे बताइए, इतने चीज को सुनने के बाद क्या हम तीन मार्क्स के लायक लिखने के लायक नहीं है? और नहीं तो फिर जय माता दी। इसको क्या करते रहेंगे? इसको क्या करना पड़ेगा? रटना पड़ेगा। और ऐसा बिल्कुल नौबत नहीं आना चाहिए, क्योंकि याद रखिए अगर आप यहां तक में कंफर्टेबल हैं तो आप CA, CS, CMA सब एक साथ कर सकते हैं। बस यही वजह था कि मैं एक साथ कर रहा था कि इसके बाद मुझे जरूरत नहीं आगे किसी भी चीज की, बस इतने पॉइंट और इसी को मैं क्या कर लूंगा, आराम से एक्सप्लेन कर लूंगा। यही चीज आपको डेवलप करना है। एक्सप्लेन आप भी कर लीजिएगा, लेकिन एक्सप्लेन बोल करके नहीं करना है। कैसे करना है? तो लिखने के लिए बस आपको क्या होना चाहिए, बस वो स्किल होना चाहिए। और ये कैसे होगा? ऐसे ही बोलते रहिएगा तब होगा या इसको करेंगे तो होगा? तो इसीलिए देखिए हर जगह एक एक होमवर्क बनता जा रहा है। आज कुछ मत कीजिएगा, सिर्फ एक बार जो है वो रीड जरूर कर लीजिएगा। और रीड करने के बाद नोट्स को फेंकने का मतलब कूड़े में मत फेंकिएगा। अगर ऐसा ही फेंकना रहेगा तो यहां दे दीजिएगा, बड़े पैसे लगते हैं प्रिंट कराने में, मैं उसे बाद में रद्दी में बेचूंगा। अगर बेचना ही रहे, मेरे पास आ जाएंगे बारह तेरह रुपए, एक बारह रुपए के जी है कि सोलह रुपए, चौबीस हो गए हैं, तो मेरा वाला अपने तरफ लेके चले जाएगा, हमारे इलाके में नहीं आ रहा है चौबीस रुपए किलो पेपर वाला। अच्छा, तो अब यहां पे कह रहे हैं कि आपका काम क्या है, पहले एक राउंड क्या कर लिया, किस चीज को पढ़ेंगे, इस चीज को क्यों पढ़ेंगे, ताकि आपको लिखते वक्त अच्छे वोकैबुलरी मिल जाए, और बिना रटे हुए उसके बाद क्या करेंगे, इस सब पे लिखेंगे। तो दो जगह हो गया आपके लिखने के लिए, एक क्या हो गया एडवांटेज और एक क्या हो गया, ये दोनों मिलकर के अब एक पेज हुए, हुए ना। तो अभी तक हम जहां तक से गुजरे हैं, आपके नोट्स और आपके प्रिंट के अकॉर्डिंग ये कितने पेज हुआ, तीन, जबकि ये कितने में खत्म हो जाएगा, एक मैक्सिमम हो गया। अगर इसको और मिला दे तो आधे पेज ही तो ये होंगे, नहीं होंगे जो स्लाइड पे है। चलिए अब जरा हम आते हैं इसके प्रोसीजर पे, किस चीज को करने के लिए, कोई भी जो भी हम पढ़ रहे हैं, एडवांटेज डिसएडवांटेज, और उसको क्या करेंगे हम, रजिस्टर करेंगे। तो कैसे करेंगे, क्या इसका तरीका है। कहा गया इसमें sole proprietor is formed, manage and control by one individual, तो इसीलिए नो नीड और एग्रीमेंट इज रिक्वायर्ड। अपने आप से क्या लिखित कोई एग्रीमेंट करना पड़ता है? नहीं। ये कहने की बातें हैं कि हमेशा हम एक रिजोल्यूशन लेते हैं, नहीं बोला जाता है नए साल में या फिफ्टींथ अगस्त को कुछ रिजोल्यूशन लो, तो आप सोचते हैं कि कोई ना कोई रिजोल्यूशन लेना ही है, तो क्या रिजोल्यूशन ले, तो चलो लगातार छह घंटे तक मूवी नहीं देखेंगे।
खाना पूर्ति, एक रिजोल्यूशन लेना था, तो इसलिए क्या लिया, एक रिजोल्यूशन लिया कि चलो 6 घंटे तो हो भी सकते हैं, कभी लगातार 2 मूवी देख लिया तो चलो कुछ भी हो जाए लगातार 9 घंटे तक मूवी नहीं देखेंगे। कह रहे हैं कि यहाँ पे नो नीड और एग्रीमेंट रिक्वायर्ड। क्यों भाई? अपने आप से कहीं कोई लिखित एग्रीमेंट करने की जरूरत ना, कुछ बंटवारा करना है, ना लायबिलिटी का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, ना प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, तो इस केस में क्या कोई एग्रीमेंट की जरूरत है? Registration under following enactment as per requirement of business, जैसा BUSINESS होगा उस नेचर को देखते हुए। शॉप एंड एस्टैब्लिशमेंट एक्ट, ये स्टेट स्पेसिफिक है, जैसे दिल्ली में है। दिल्ली शॉप एक्ट के तहत अगर आप एक किराना का भी दुकान खोलते हैं तो आपको एक रजिस्ट्रेशन कराना, but this is not applicable in some other state like UP में भी नहीं है और शायद हरियाणा में भी नहीं है। बाकी हरियाणा में है दिल्ली शॉप, ये हरियाणा शॉप एक्ट, पता नहीं, मुझे जहाँ तक याद है, अगर हो तो अच्छी बात है। बहुत सारे ऐसे हैं जैसे यूपी में नहीं है, बिहार में नहीं है, राजस्थान या कहां पे आप लोग अपना स्टेट का चेक कीजिए, लेकिन दिल्ली में ये मैं कंफर्म हूं क्योंकि यहां मैं रहता हूं तो मुझे पता है। अगर आप एक छोटा सा दुकान खोलते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन। बहुत आसान प्रोसेस होता है शॉप एक्ट के अकॉर्डिंग, क्या करना, रजिस्ट्रेशन कराना। Law relating to professional tax, अब ये भी आपका जो है वो अप्लीकेबल नहीं, डिपेंड करता है किस नेचर का आपका क्या है, BUSINESS है। क्योंकि अगर आप CS वगैरह कर रहे हैं तो वहां पे प्रोफेशनल टैक्स लगते हैं, CA का प्रोफेशन कर रहे हैं तो लगते हैं, लेकिन यही अगर आप किराना दुकान खोलें तो यहाँ पे प्रोफेशनल टैक्स वाला चीज का कंप्लायंसेस नहीं रहेगा। रजिस्ट्रेशन अंडर एमएसएमई, अब ये बताइए ये होगा या नहीं, डिपेंड करता है। अगर आप माइक्रो स्मॉल, क्योंकि याद कीजिए हमने पढ़ा था कि micro small medium enterprises sole proprietorship भी हो सकता है, COMPANY फॉर्म में हो सकता है, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। और हमने उसके लिए देखा था कि एसेट में कितना इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर में कितना आपका जो है वो रिटर्न, यानी कि कितना तक का आप एसेट लगाएँगे और कितना तक का टर्नओवर होगा तो आप क्या कहलाएँगे, एमएसएमई। कुछ याद है या गजनी वाला हाल है, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस खो गए। और इसमें बताइए तो एक नया चेंज क्या आया है एमएसएमई में जो पढ़ाया था। एमएसएमई में माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को डिटरमाइन करते वक्त हम लोगों ने कुछ पढ़ा था और आपको कहा था कि ये जो है वो नया चेंज है जो कि पहले नहीं हुआ करता था। अब आपके पास समय है 30 सेकेंड और आपको बताना है कि वो क्या नया चीज था जो एमएसएमई में था, और बिल्कुल शुरू में ही बताया था, पढ़ाना जैसे ही शुरू किया था वैसे ही, कि ये नया नया इंट्रोड्यूस किया, पहले ये दोनों चीज अलग-अलग था। इससे ज्यादा बोलूँगा तो आंसर ही आ जाएगा।
एक हाथ उठे हैं। हाँ जी विपुल, हाथ उठा रहे हैं या गेम देना चाह रहे हैं? आधा याद है। तो डेढ़ लोग हो गए इधर से, एक पूरा और आधा। इधर से जो है वो एक हो गए। आप आधे में, पूरे में दो हो गए। आप हाथ उठाए हैं? अच्छा नहीं, अब तो एकदम ऐसे झुक गए, वो नहीं है, नॉर्मल ही रहिए। इधर से दो, इधर से डेढ़, और कोई है? हाँ जी, आपका घर का नंबर मैंने नहीं लिया, लेना पड़ेगा, रुकिए जरा, एक बार बात करना जरूरी है। आज ही मैम से लेता हूं। अच्छा नहीं, आप, मैं खुशी का बोल रहा था जिनसे पूछा था। खुशी मतलब इधर वाले खुशी का, इधर वाले का भी लेंगे, इधर वाले का तो अक्सर रहता ही है उनके पास, तो इसीलिए इनका तो जरूरी नहीं, इनका तो कभी भी टकरा जाए, कभी मैं भी बैठा रहूंगा तो पता चला आया है तो मैं ही बात कर लूंगा। क्या था एमएसएमई में? बस यही साढ़े तीन लोग, तीन और आधा तो साढ़े तीन ही बोलते हैं ना, थ्री एंड हाफ को। रुकिए, पहले आधे से ही पूछते हैं, बताइए आधा क्या चीज से? और थोड़ा बोलिए ना, इतना दमसराज खेल के क्या मिलेगा। चलिए, इधर कौन सा हाथ था? एक ये और दो थे, तो रुकिए पहले इन्हीं को दे देते हैं मौका, ये भी क्या याद करेंगे, लेट से आए हैं आज। बगल में तो ये है ना, उन्नति है ना, एक मुक्के दीजिए पीठ पे। ये सोच रहे दे तो दिया, फिर कहीं मेरे ऊपर जो है वो सीआरपीसी का कोई सेक्शन ना लग जाए। चलिए आप बताइए। बिल्कुल सही, एकदम सही, परफेक्ट। पहले जो था एमएसएमई एक्ट के तहत अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी कर रहा है तो उसके लिए अलग लिमिट थे, और सर्विसेज के लिए क्या था, अलग था। दोनों को अलग अलग बांटा था कि अगर आप सर्विस में आते हैं तो वहां पे इक्विपमेंट वर्ड यूज करते थे कि इन्वेस्टमेंट इन इक्विपमेंट इतना होना चाहिए, टर्नओवर इतना। और अगर आप जो है वो प्रोडक्ट बनाते हैं, कोई सामान बनाते हैं, तो उस केस में क्या दिया हुआ था, उस केस में दिया हुआ था कि आपका investment in plant and machinery इतने से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब ये चीज खत्म कर दिया, सर्विस हो या क्या हो, आप प्रोडक्ट दे रहे, दोनों के लिए एक ही रूल दे दिया कि इतना होना चाहिए इन्वेस्टमेंट, चाहे इक्विपमेंट में हो चाहे किसमें हो, एसेट में उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए और टर्नओवर इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। Registration as small scale industry, ये भी दिया हुआ है। कुछ कुछ जगहों में एसएसआई का कॉन्सेप्ट है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का स्टेट स्पेसिफिक है, अगर उन्होंने बोला है तो आपको वहां भी क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा। जीएसटी रजिस्ट्रेशन, ये आपका सेंट्रल एक्ट है, but it is as per what, turnover, और ये टर्नओवर आपका जो है वो liable to be change by the circular of government of India. तो ऐसे केस में अगर आप जो है एक प्रोप्राइटरशिप है और आपका टर्नओवर उस जो है वो 20 लाख 40 लाख इस वाले ब्रैकेट में क्या करने लगेगा, इन करेगा, तो आपको क्या लेना पड़ेगा, 20 लाख में इन किया जीएसटी। लेकिन हो सकता है कल के डेट में 10 ही लाख पे क्या कर दे, जीएसटी का कंप्लायंस जो है कंपलसरी कर दे। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड नंबर, अगर आप इंडिया से बाहर चीजों को भेजते हैं तो वैसे केस में various licence under various form of business, ये भी आपका एक चैप्टर है जहां पे मैं बहुत डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड जो लिया जाता है। अभी यहां बस हम इतना जानेंगे कि अगर हम एक प्रोपराइटर हैं और हमारा BUSINESS इंडिया से क्या है, बाहर है, तो हमें लेना पड़ेगा ये कौन सा इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड नंबर, और नहीं तो लेने की जरूरत नहीं है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ, अगर आपके पास कोई भी ऐसा चीज है जो पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क इसके दायरे में आता है तो आप लीजिए, नहीं आता है तो मत लीजिए, कंपलसरी नहीं है। ये है किसके लिए, सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए। अगला चीज हमारा कौन सा है, पार्टनरशिप एक्ट। सोल प्रोप्राइटरशिप में हमने क्या कहा, सोल प्रोप्राइटरशिप में हमने कहा कि बंदा कितना है, एक है, और वो अकेला बंदा है। लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी, पार्टनरशिप फर्म की, तो बस कहिए इससे थोड़ा ही और आगे है। सोल प्रोप्राइटरशिप को लेकर के कोई स्पेसिफिक एक्ट नहीं है, लेकिन पार्टनरशिप को लेकर के जो है वो हमारे पास क्या है, पार्टनरशिप को लेकर के हमारे पास स्पेसिफिक एक्ट है या नहीं है, है। और उस एक्ट का नाम क्या है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, आजादी से पहले का है, आज भी चल रहा है, माइनर अमेंडमेंट करते रहते हैं और हमारा काम इससे चलता आ रहा है। तो अब कह रहे हैं कि पार्टनरशिप का मतलब क्या हुआ, तो पहले जो है वो प्रीति अकेले जो है वो इनके पास ढेर सारा पैसा था और इन्होंने बोला कि किसी को जो है वो हम अपने डिसीजन में शामिल नहीं करेंगे, ना किसी से पूछेंगे, अपने मर्जी से काम करेंगे। लेकिन फिर इन्होंने क्या देखा कि पैसे की थोड़ी कमी हुई, अकेले ही सारा पैसा रखना पड़ता था, डालना पड़ता था BUSINESS में, और रिस्क भी जो है वो अकेले बियर करना था, प्लस किसी जगह कोई कंफ्यूजन हुआ, किसी से विचार भी लेना चाहे तो कोई अवेलेबल नहीं है, मैनेजमेंट में भी अकेले थे। तो इन्होंने अपने ही नेचर के, अपने ही तरह के लोगों को ढूंढना क्या किया, शुरू किया, जिनके साथ इनकी बन सके। तब इनसे टकराई प्रिया।
प्रिया बोली कि मेरे पास भी ढेर सारे पैसे, इन्होंने प्रीति ने बोला मेरे पास भी हैं, तो इसीलिए प्रिया प्रीति एक जगह बैठ गए। और जब इन्होंने कहा एक जगह बैठ गए तो यहीं पे एक पार्टनरशिप फर्म, यानी दोनों मिल जाते हैं और दोनों मिलके पार्टनर बनेंगे, कमाई होगी तो दोनों बांटेंगे और अगर डूबेंगे भी तो दोनों मिलके डूबेंगे, यानी कि लॉस में भी पार्टनर और प्रॉफिट में भी। जितनी भी लायबिलिटी होगी दुनिया को लेकर के, उन सारे के सारे लायबिलिटी के लिए दोनों रिस्पॉन्सिबल होंगे। लेकिन ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को इन्हें कहीं ना कहीं रिपोज करना पड़ता है, कहीं ना कहीं मेंशन करना पड़ता है, ताकि कल के डेट में, अभी तो दोनों में मान लीजिए कि बहुत जो है वो मेलजोल, दोनों का ट्यूनिंग बहुत अच्छा, लेकिन जब पैसे आने लगते हैं तो कहीं भी ट्यूनिंग बिगड़ जाता है। तो या तो कहीं पैसे का मामला आ जाए या कहीं एंटीसेप्टिक का मामला आ जाए तो अच्छे अच्छे रिलेशन क्या हो जाते हैं, बिगड़ जाते हैं। यही दो सिचुएशन होता है, पैसा या एंटीसेप्टिक। तो अब जो है वो ये कहते हैं कि कल के डेट में अगर कहीं कुछ ऊंच नीच हो गया तो एक लिखित इनके बीच में क्या होगा, एग्रीमेंट होगा, ताकि कोर्ट ऑफ लॉ में आपस को लेकर के, बहुत ध्यान से चीजों को सुनिएगा क्योंकि एक साथ बहुत सारे स्लाइड आपके खत्म होंगे इन सारे बातों को सुनने के बाद। तो इन्होंने क्या किया, आपस के जो एग्रीमेंट थे, आपस में जो है वो क्या किया, एक डीड बनाया और उस पर दोनों ने साइन किया। और ये साइन करते वक्त क्या लिखा कि हम दोनों इसमें इतने इतने पैसे लगाएंगे, क्योंकि मैंने इतना लगाया है, मैंने 70% लगाया है तो मैं 70% प्रॉफिट लूंगी, लॉस भी 70% होगा। या दोनों बराबर लगाए हैं तो दोनों बराबर के जो है वो पार्टनर होंगे, डिसीजन दोनों मिलकर के लेंगे। कल के डेट में कौन नया पार्टनर होगा ये दोनों मिलकर के तय करेंगे। कौन इस पार्टनरशिप फर्म से पैसा कितना विड्रॉ करेगा ये हम दोनों मिलकर के क्या करेंगे, तय करेंगे। किस किस तरह के BUSINESS को हम करेंगे ये सारा बात वहां पे ये क्या करेंगे, लिखेंगे। और किस तरह से BUSINESS करने पे हम एक दूसरे पार्टनर को क्या कर सकते हैं, एक्सपेल्ड कर सकते हैं या पार्टनरशिप से हटा सकते हैं, कब हम किसी और को शामिल कर सकते हैं और शामिल किया तो कैसे हटा सकते हैं। ये सारी बातें जिस चीज में लिखी रहती है उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, पार्टनरशिप डीड बोलते हैं। और पार्टनरशिप डीड के जरिए ये एक दूसरे के साथ पार्टनरशिप में आएंगे। लेकिन कहीं भी कुछ भी नहीं लिखा हुआ है कि इन लोगों को इस चीज के लिए इस एक्ट के तहत अपने आप को क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। Partnership deed need to be registered, लेकिन, लेकिन पार्टनरशिप फर्म को रजिस्टर करना जरूरी नहीं है। ये दो अलग-अलग बात है, बहुत ध्यान से इसको समझिएगा। इसी को हम लोग बोलते हैं partnership deed and partnership agreement बोलते हैं, जो मैंने आपका टॉपिक रखा भी है, करेंगे भी बात। मतलब ये कहा गया कि अगर आप चाहें तो रजिस्टर कीजिए पार्टनरशिप फर्म को, वरना रजिस्टर मत कीजिए। इन्होंने दोनों ने जो है बोला पीएनपी एसोसिएट।
प्रीति एंड प्रिया एसोसिएट्स नाम रख दिया इस तरीके से। कहा कि अगर इन्होंने ऐसा नाम रख दिया और अपने आप को क्या कर लिया, रजिस्टर करना चाहे किस एक्ट के तहत, पार्टनरशिप एक्ट के तहत, तो रजिस्टर कर सकते हैं। नहीं करना चाहे तो कोई कंपल्सन नहीं है। बस दिक्कत इतना ही है कि अगर आपने अपने आप को रजिस्टर नहीं किया तो इस केस में आपको जिनसे पैसे की वसूली करना है और उसने अगर पैसा नहीं दिया, पार्टनरशिप फर्म है इनका पीएनपी एसोसिएट्स, और ये दोनों मिलकर के कुर्सी बना रहे हैं, ढेर सारा कुर्सी बनाया और कुर्सी बना करके इन्होंने सप्लाई किया, और सप्लाई किनको किया, जैसे हमने देखा था कि सचिन जो है वो जगराता लगाने लगे, उन्होंने बोला कि हमें जो है वो क्या चाहिए, ढेर सारा जो है वो कुर्सी चाहिए। इन्होंने बोला था हाँ सप्लाई करते हैं। अगर इन्होंने सप्लाई नहीं किया समय पे और सचिन को नुकसान हुआ तो सचिन इनको जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ में स्यू कर सकते हैं, इनके ऊपर केस फाइल कर सकते हैं। लेकिन सचिन ने कुर्सी ले लिया और लेने के बाद जो है वो पैसा नहीं दिया, तो ऐसे केस में ये कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं जा सकते, इनके पास लीगल डिफेंस अवेलेबल नहीं है। बस यही इकलौता एक नुकसान होता है अगर आपने क्या नहीं किया, पार्टनरशिप फर्म को। मैं पार्टनरशिप डीड नहीं बोल रहा हूं, partnership deed always always need to be what, registered. क्यों रजिस्टर्ड? क्योंकि उस पर स्टाम्प लगता है और रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत उसे क्या किया जाता है, रजिस्टर्ड किया जाता है और रजिस्ट्रेबल डॉक्यूमेंट में यह आता है। तो यहां पे हम लोग कह रहे हैं पार्टनरशिप फर्म के क्या क्या फीचर हैं भाई, existence of an what, agreement किया हमने बात, एंगेजमेंट इन, रुकिए जरा मत पलटिएगा कहीं भी, एंगेजमेंट इन BUSINESS का क्या मतलब है जरा बताइए तो। और कुछ, ये वाला नहीं चला, थोड़ा और। ठीक कह रहे हैं, लॉफुल BUSINESS तो होगा ही हमेशा, लेकिन BUSINESS वर्ड ही क्यों बोला एंगेजमेंट इन BUSINESS? ये दोनों एंगेजमेंट इन BUSINESS के लिए ही पार्टनरशिप फर्म बन सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ, हाँ देखिए दोनों जो है वो कॉमन कंसेंट है, मिलकर के काम कर रहे हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि BUSINESS के लिए दोनों मिले हैं। मतलब यह है कि मान लीजिए कि एक मकान है, थोड़ी देर के लिए जूम करते हैं, दोनों सिस्टर हैं, इनको जो है वो एक मकान दिया गया, पापा का था, दोनों जो है वो इक्वली जो है वो वारिस हैं दोनों। अब वहां से जो रेंट आएगा दोनों आधा आधा बांट रहे हैं या नहीं, लेकिन ये दोनों पार्टनर नहीं कहलाएंगे।
तो क्योंकि ये कोई BISINESS नहीं कर रहे, ये वर्ड है यहाँ पे इंगेजमेंट इन BUSINESS। इनके बीच जो म्यूचुअल एग्रीमेंट हुआ है, this agreement is for what? BUSINESS। पिछले बार भी तो म्यूचुअल इनके बीच में जो है वो कंसर्न था, वो क्या था कि जो भी रेंट आएँगे वो दोनों क्या करेंगे, आपस में बांट रहे हैं। बट ये कोई BUSINESS नहीं है, इनके पास एक मकान था जिसका किराया आपस में बांट रहे हैं। लेकिन यही अगर दोनों मिलकर के ढेर सारा मकान लेते हैं, रियल एस्टेट का BUSINESS शुरू करते हैं, अपना अपना पैसा डालते हैं और उसके बाद ढेर सारा प्रॉपर्टी खरीदते हैं और उसको रेंट पे दे देते हैं, अब वहाँ से जो पैसा आता है वो उसी रेशियो में इनका बंटता है जिस रेशियो में इन्होंने क्या किया था, कैपिटल लगाया था। तो अब ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा पार्टनरशिप फर्म कहलाएगा। लेकिन पहली बार पापा से जो विरासत में मिला है और उसका जो है वो पैसा दोनों अगर आपस में बांट रहे तो ये BUSINESS नहीं हुआ और ये पार्टनरशिप नहीं कहलाएगा। क्लियर है ये बात? Sharing of profit and loss, agency relationship, इसका मतलब है कि अगर प्रिया ने कुछ किया तो उसके लिए प्रीति भी क्या होंगे, जिम्मेदार, और अगर प्रीति ने किया तो उसके लिए प्रिया भी। ये नहीं बोल सकते कि ये मैंने नहीं किया, ये किसने किया, अच्छा ऐसे ही करके आता था, ये मैंने नहीं किया इसने किया। वो चिंकी पिंकी वाला जो आता है एक साथ जो वो बोलते हैं, देखा है कपिल शर्मा के शो में ही एक बार ऐसे आए थे, दो बहन एक जैसी दिखती है, अब ये बहन है या बहन ही होंगी, ट्विंस है, और चिंकी पिंकी या चिंकी मिंकी कुछ ऐसे ही नाम है कि मेरा नाम तो ये है, इसका मुझे नहीं पता। तो ये ऐसे करके करते बड़ा अच्छा सा वो ट्यून लगता है जब एक चार पाँच लाइन वो एक साथ बोलते। तो ठीक वैसे ही ये दोनों ऐसा नहीं कर सकते हैं कि प्रीति ने किया, प्रिया बोलेंगे मुझ-, मैं इसके लिए अकाउंटेबल नहीं हूं। कहा गया कि अगर किसी एक ने किया तो दूसरे के लिए वो क्या माने जाएँगे, एजेंट माने जाएँगे, और आपको उनकी अकाउंटेबिलिटी क्या करनी पड़ेगी, लेनी पड़ेगी। अनलिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म के केस में अनलिमिटेड लायबिलिटी वर्ड इसीलिए है क्योंकि यहाँ भी जो दो लोग हैं, इन दोनों लोगों के ऊपर क्या है, लायबिलिटी क्या है, अनलिमिटेड है। मतलब प्रीति प्रिया अगर इन्होंने इनके partnership firm P and P associate ने पेमेंट नहीं किया तो इन दोनों के पर्सनल प्रॉपर्टी को क्या किया जाएगा, पर्सनल प्रॉपर्टी को सेल आउट करके पैसे क्या किए जाएँगे, रिकवर किए जाएँगे। कॉमन मैनेजमेंट, क्यों भाई कॉमन मैनेजमेंट? क्योंकि ये दो लोग हैं, ये दो लोग जब तक किसी चीज पे सहमत नहीं होंगे, जब तक किसी चीज पे अपना जो है कन्विक्शन नहीं देंगे, तब तक चीज आगे नहीं बढ़ेगी। Restriction on transferability of shares, यानी कि ये शेयर्स को जो है वो इजीली ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं, बिना दोनों के सहमति के ना कोई नया पार्टनर आ सकता है और ना कोई जा सकता है। रेस्ट्रिक्शन, किस चीज पे रेस्ट्रिक्शन है?
यहाँ पे कहा गया, सॉरी, रेस्ट्रिक्शन किस चीज पे है? ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। और शेयर्स का मतलब है नए पार्टनर को क्या करना, इन करना, या जो एग्जिस्टिंग पार्टनर उनको क्या कराना, आउट कराना। रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बारे में मैंने कहा नॉट कंपलसरी। अगर आप करते हैं तो आपको लीगल डिफेंस जरूर मिलेगा। क्या लीगल डिफेंस मिलेगा? आपके भी पैसे कहीं बकाया है तो आप उनके ऊपर केस फाइल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, आपके ऊपर किसी का बकाया था तो वो केस फाइल कर सकता है, आपके पैसे किसी के पास बकाया है तो आप केस फाइल नहीं कर सकते हैं। ड्यूरेशन, अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है वो कितने दिनों के लिए रहेगा ये टोटली डिपेंड करता है कि आपने उस एग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है। आपने जितने दिनों के लिए किया उतने समय तक वो क्या रहेगा, एग्रीमेंट वैलिड रहेगा, और अदरवाइज फिर वो नहीं। होल्डिंग आउट बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये एक बार और रिपीट होगा, वहाँ भी हम लोग बात करेंगे। होल्डिंग आउट का मतलब होता है कि अगर मान लीजिए कि ये दोनों जो है वो पार्टनर है, अगर ये दोनों पार्टनर है, इन्होंने एग्रीमेंट किया है, इनको लोग जान रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन होता क्या है कि यहाँ पे ये दोनों और साथ में जो है वो अंजलि, ये तीनों मिलकर के जो है वो एक गेम करते हैं। और गेम क्या करते हैं, अंजलि बिल्कुल ऐसे ही जो है वो ट्रीट कर रही है। ये है अंजलि राज, इंडियन टीम की फॉर मिताली, सॉरी अंजलि वर्ड के मिताली। आज एक और, और मैंने नाम यही बोल दिया था क्या, या उस पर ठीक बोला था मिताली? अच्छा नहीं याद है, तो कोई सोच रहे होंगे किसी और का नाम लिया जा रहा है, तो चलिए मैं इन्हीं की बात कर रहा था, मिताली राज का ही। तो मिताली जो है वो और प्रिया और प्रीति, इन तीनों ने मिलकर के क्या किया, इन दोनों के नाम किस पे लिखे हुए हैं, एग्रीमेंट पे। अब मिताली ऐसे ट्रीट करती है जैसे वो भी जो है वो इस पार्टनरशिप फर्म के मेन क्या है, पार्टनर हैं। और इस तरीके से करते हुए ये किन्हीं के साथ एग्रीमेंट करते हैं, विराट के साथ, कि आपको भी जो है जगराता के लिए हम क्या करेंगे, चेयर प्रोवाइड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने अपने आप को कैसे शो किया है as a partner, this is called holding out. कल के डेट में अगर जो है वो नुकसान हुआ और विराट के पास चेयर नहीं पहुँचा तो इस ग्राउंड पे ये दोनों अपना पल्ला नहीं झाड़ सकते हैं और ना ही मिताली झाड़ सकती है कि मैं तो यहाँ पार्टनर नहीं हूँ। तो if you are representing yourself as a partner then your accountability is same as the partner. और ऐसा इसीलिए किया गया ताकि लोग जो है इसको मिसयूज ना करे। और मिसयूज का मतलब कि काम हो गया तो बड़ी अच्छी बात है, फायदे हुए तो हमारे और लॉस हुए तो ये तो हमारे पार्टनर है ही नहीं। तो इसको क्या बोलते हैं, holding out. Insolvency and bankruptcy of what, partnership. अगर कहीं भी होगा तो वो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 के अकॉर्डिंग क्या किया जाएगा, रिड्रेस किया जाएगा। इसका मतलब है प्रॉपर्टी असर्टेन किए जाएँगे, उस प्रॉपर्टी को सेल आउट किया जाएगा और उससे जो है वो सारा पैसा क्या किया जाएगा, पे किया जाएगा। किस फॉर्म में, जो जो लायबिलिटी था उस लायबिलिटी को मिट करने के लिए। तो ये सारा इनका क्या था, फीचर्स था, holding out, insolvency and bankruptcy.
कह रहे हैं कि जो पार्टनरशिप फर्म है उसके अगर हम टाइप देखें तो एक है एट विल, एक है पर्टिकुलर पार्टनरशिप और एक है क्या, फिक्स्ड ड्यूरेशन। बड़ा सिंपल सा है। अगर हमने बोला एट विल का मतलब है जब दोनों पार्टनर की इच्छा होगी हमारा वो चीज क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। यानी कि अगर पार्टनरशिप जो है वो हमारा बना है तो वो पार्टनरशिप को अगर हम खत्म करना चाहें तो क्या कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। दोनों पार्टनर का म्यूचुअल कंसेंट होगा। और पार्टनरशिप एट विल का मतलब है जब दोनों की इच्छा होगी पार्टनरशिप हम क्या हो गया, डिसॉल्व हो गया और खत्म हो गया। पर्टिकुलर पार्टनरशिप ये जो आपने बनाया है एक खास पर्पस के लिए बनाया है, और जिस दिन वो पर्पस क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, खुद ब खुद वो पार्टनरशिप क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। ये ज्यादातर होता है किसी इवेंट वगैरह को लेकर के। कोई इवेंट है, एक पार्टनरशिप फर्म बना, वो पार्टनरशिप फर्म उस इवेंट को कैरी करेगा, वो इवेंट खत्म, पार्टनरशिप फर्म भी क्या हो गया, खत्म। Partnership for what, fixed duration. और फिक्स्ड ड्यूरेशन का मतलब है, पहले ही हमने बोला था दो साल के लिए, तीन साल के लिए, जैसे ही वो समय खत्म होगा वैसे ही क्या हो जाएगा, पार्टनरशिप फर्म खत्म। और ये कहां पे लिखा रहेगा ये सारी बातें, पार्टनरशिप डीड में ये लिखा हुआ रहेगा, जिसका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, जो आपस में आपने बनाया है। पार्टनरशिप एग्रीमेंट जो है वो बेसिकली रजिस्टर होना एक अलग बात है, वो हुआ पार्टनरशिप एक्ट के तहत किसको रजिस्टर कर रहे हैं, फर्म को रजिस्टर करना है कीजिए, नहीं करना है मत कीजिए, लेकिन पार्टनर्स के बीच में जो एग्रीमेंट होगा ये ऑलवेज हमेशा स्टाम्प पेपर पे होता है, it should be signed by both the parties या और जो मल्टीपल हैं, और तब हम इसको क्या करते हैं, एज पर रजिस्ट्रेशन एक्ट उस स्टेट में जो रजिस्ट्रेशन का क्या दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन के लिए जो स्टाम्प ड्यूटी है उसके अकॉर्डिंग हम पे करते हैं। चलिए, अब बहुत तरह के पार्टनर होते हैं, तो कुछ ऐसे पार्टनर जो एक्टिवली काम करते हैं, कुछ जो है वो सिर्फ पैसे जो है वो लेते रहते हैं, काम कुछ नहीं करते हैं। कुछ ऐसे भी पार्टनर होते हैं जो ना कुछ इन्वेस्टमेंट करेंगे ना कुछ और, लेकिन उसके बावजूद भी आप उनको क्या करते हैं, पार्टनर बना के रखते हैं। तो आखिर ऐसा कौन सा पर्सन होगा, कौन सा शख्सियत होगा जो ना पैसे देगा ना कोई काम करेगा, लेकिन फिर भी हम उसको जो है वो पार्टनर बना के रखते हैं और उसको प्रॉफिट का कुछ हिस्सा भी देते रहते हैं। और जो हमारे और बचे हुए डिफरेंट डिफरेंट जो हैं वो नॉन कॉर्पोरेट एंटिटीज हैं, उन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। तो चलिए फिलहाल आज के लिए मेरी आपकी सारी सेवा समाप्त।